हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू पैल क्लासेज, जैसा आप सबको पता है ही कि हम इलेक्ट्रिक पोटेंशल शुरू किया प्रीवियस लेक्चर में, आज इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि किस तरह से हम पोटेंशल फाइंड करेंगे और क्या रिलेशन है इसका इलेक्ट्रिक फिल्ड के साथ और बाके सब चीजें, प्रीवियस क्लास हमने एंड की विद फाइंडिंग पोटेंशल ड्यू टू पॉइंट चार्ज, तो हमने माना पॉइंट चार्ज से एक ओरिजिन पे रखा, इस से आर डिस्टेंस पे निकालना है, तो according to definition we will bring it from infinite, अब सिंस के इलेक्ट्रिक फिल्ड लगातार चेंज हो रहा है, या यह बोल सकते हैं कि फोर्स लगातार चेंज हो रहा है, तो वो लगातार चेंज हो रहा था, तो उसे find करने के लिए हमने क्या किया, हमने बोला कि इसको क important concept था वो था कि distance और force या electric field के बीच का angle था, वो 180 था, और dx को हमने negative क्यों लिया, more dx को, तो वो मैंने आपको explain किया था, कि यदि dx खुद negative quantity है, dx is itself a negative quantity, then it will be taken as the negative, आ रहा है समझ सबको, तो इस तरह से हमने कहके इसको negative लेना पड़ा, और फिर solve किया हमने हमने हमारा answer आ गय है, अब ध्यान दो, since potential is a scalar quantity, potential at a point due to system of charts will be the sum of potential due to all charts at that point, एक question कर लेते हैं, बहुत simple सवाल होते हैं, वैसे तो potential के बिटा, फटा-फट से देखेंगे सभी बच्चे, मानलो अगेन एक triangle ले लेते हैं, वही अच्छा लगता है, equilateral triangle मानले, side, tino side, L, इसके centroid पे हमें potential निकालना है, Q, Q और Q, टीन चार्ज रखे हुए हैं, और centroid पे हमें क्या निकालना है, potential, ठीक है, वैसे देखेंगे सारे point सेम ही हो जाते हैं, potential at center, अब कोई भी center और equilateral की लिए सेम ही होता है, ध्यान देख ऐसे करेंगे, देखो इस Q charge की वज़े से, potential की direction होगी इधर, हाना, इस Q की वज़े से इधर, और इस Q की वज़े से इधर, अच्छा, अब आप बोलेंगे सर, आपने तो यह क्या किया, आपने तो गलत कर दिया, potential की कौन से direction होती है, भई, potential की वज़े direction थोड़ी होती है, ध्यान दे, यह भी एक class में जब मैं करवाता हूँ, तो बच्चों से पूसता तो हाँ भी करते है, मैं बोलता हूँ, potential की direction है, बच्चों बलते है, yes sir, potential direction है, हाँ, बिल्कुल हाँ, अरे भई, potential की कौन से direction होती है, scalar है, तो answer तुरंत है जाएगा, मानू यह distance r है, तो तीनों से क्या r होगी, अब आपको scalar quantity है, तीनों को add कर दो simply, तो यह answer हो जाएगा potential का, तो देखो बीटा, potential बहुत सारे charge की वज़े से निकालना बहुत असान होता है, हमें कुछ भी नहीं करना होता, individual charge की वज़े से वहाँ potential निकालके सीधा जोड़ दो, सबको, सबको क्या कर दो, सीधा add कर दो, हमें हमारा answer म बेल जाएगा without any issue, without any problem, बढ़ाता है कहानी को आगे, अब यह जो portion है, यह बहुत ही ज्यादा important portion है, potential due to electric dipole, देखो बेटा मैंने पहले भी आपको बताया है कि dipole जहां भी word दिखे, this is a very important, dipoles related जो भी कुछ हम पढ़ेंगे, वह बहुत ज्यादा important हो जाता है, कि बहुत जा बनाया कैसे जाता है, माल लेते हैं कि यहाँ पे एक dipole है, minus q plus q, obviously इसकी distance हम 2a ले लेते हैं ताकि calculations करना हमें आसान पड़े, यहाँ से center से एक theta angle पे r distance पे कोई point है, जिस पे हमें potential निकालना है, हमने क्या किया, इस से इसको मिलाया, तर इसको बोल दिया हमने latest से r2 बोल दिय और यहाँ से इसको मिलाते हुए एक vector लिया, जिसे हमने बोल दिया r1, अब ध्यान दे बच्चो, तो क्या होगा, कि हमें actual में r2, r1 निकालना पड़ेगा, तो हमें तो r पता है, बट निकालना क्या होगा, r2 और r1, तो हमने क्या किया, कि यहाँ से एक perpendicular draw किया, इस तरह से, similarly हमने क्या किया, कि इस line को आगे बढ़ाते हुए, यहाँ से एक perpendicular draw किया, और इस point को up wall दो हमारे, तो यह दोनो perpendicular, दोनो side draw किये, इसको नाम दे सकते है, कुछ भी हम जो चाहे D, C, जो भी नाम देना चाहे, C नाम दे दिया, D नाम दे दिया, तो इस तरह से perpendicular draw किया, अब दे tense हो जाती है, A cos theta, बस यही हमें काम में लेना है, आया समझ कि यह A था, यह triangle देखो यह वाला, OPD, तो यह वाला, यह वाला, तो इसमें यह A side है, तो यह side हो जाएगी, A cos theta, आप जान दो, AB dipole है, we need to find V at a point P, Q, P due to this electric dipole AB from figure, OD बराबर OC, तो बटा, OD और OC, दोनों क्या हो जा तो यह समझ आया होगा आपको, कि किस तरह है यह distance से, जो है A cos theta हो जाएगी, since age very very less than R1 and R2, यह तो हमें ध्यान रख नहीं है, अब देखो, OP को कहा लिख सकता हूँ, ध्यान से देखो कि सभी बच्चे, यह OP length, यह OP है, यह OP है, OP को में लिख सकता हूँ, OD plus PD, PD plus OB, समझो, कि PD तो था ही है, PD, पहले कहा लिख सकता, PD plus, sorry, PD plus O, और यह कौन सा point लिए है, हमने D, तो PD plus OD, ध्यान से देखेंगे सभी बच्चे हम क्या बोल रहे है, PD plus OD, इसको correct करेंगे सभी, ओके, ना R क्या हो जाएगी, ध्यान दो, R है OP तो किस के बराबर है, OP बराबर है, ठीक है, यह distance R है, यहाँ पर diagram में देखे, और PD जो है, जो PD distance है, वो किस के बराबर है, R2 के, कैसे हुई, अब समझे इसको, देखो पीटा, यहाँ इस diagram में देखोगे, यह triangle देखो हमारा, कौन सा, यह वाला triangle, PDB, यहाँ पर, since की यह side बहुत small है, यह बहुत छोटी side है, तो यह और यह लगबग बराबर माल लेते हैं हम, तो PD बराबर PB, ऐसा करना ही पड़ेगे, approximation लेना ही होगा, आप याद करो, जब हमारी यह sides, यह part बहुत छोटा होता है, तो हम दोनों sides को equal माल लेते हैं, तो दो PDB को हमने माना था, R2, तो PDB हो जाएगा, R2 के बराबर, ठीक है, और OD हमने अभी निकाला, Ecos Theta के बराबर है, तो यहाँ से हमें तो निकालना गया था, R2, R2 आ गया, R-Ecos Theta, similarly हमने बड़ा वाला यह लिया, ट्रैंगल से, तो देखो, CP जो है, यहाँ से देखो, CP, यह CP, CP, CP को में लिख सकता हूँ, PO, OP, प्लस OC, तो आ गया यह, और CP, R1 के बराबर है, कैसे, वही ट्रैंगल ले लिए हमने तो यह R1, तो यह भी पूरी R1 हो जाएगी, R1 प्लस Ecos Theta, अब ध्यान कैसे रखोगे, यह तो वाट Geometrical Interpretation, अब मैं आपको याद गरने का तरीका बता बताओं ध्यान देंगे, वेटा ध्यान दो, यहां पर R से 2 साइड है, एक तो R2, एक R1, तो तुम तो इतना याद रख लो, कि जो तुम ने डाइग्राम अच्छा, तुम यहां R1 भी मान सकते ते, यहां R2 भी मान सकते, तो तुम तो यह साइड रखो, कि जो साइड डाइ R2 is less than R and R is less than R1 तो सबसे बड़ी R1 है तो R2 R से छोटी है तो जो छोटी है उसको इसमें से माइनस कर दो एक कोस थीटा और जो बड़ा है उसमें एक कोस थीटा एड़ कर दो बस इतना ही फरेक है मतलब साइड यदि छोटी है तो एक कोस थीटा से छोटी है और साइड यदि बड़ी है तो वो भी एक कोस थीटा से बड़ी है इतना समझ गए तो हमारा काम आजसानी से हो जायेगा और कोई टेंचन नहीं करने की जरूरत बाकि सारा काम हो जायेगा ओके आई होप आपको समझ आ गया होगा तो क्या किया सिंपली यह आद रखो यह तो जोटी साइड होगी उसके लिए एक कोस थीटा माइनस कर दो जो बड़ी साइड होगी उसके लिए एक कोस थीटा प्लस कर दो तो इतना पार्ट होगे होगा अब देखो क्या important है ध्यान दोगे तो potential जो लिखा जाएगा V8P वो equal to होगा KQ upon R2 minus KQ upon R1 यह potential की value होगी मतलब क्या potential क्या होता है multiple charge की वज़े से दोनों charge की वज़े से निकाल के जोड़ दो plus Q की वज़े से positive potential होगा minus Q की वज़े से negative होगा तो जोडने पर यह value आएगी देखो कैसे किया 8P the total potential will be sum of potential due to Q and minus Q V due to Q plus V due to minus Q यहांसे values निकाल ली हमने देखो तो जो वहाँ पिसली लिखा मैंने वही तो लिखावा है अब कुल मिला के बाद question solving आ जाती है इस find करने पर तो निकाल दो फटाबड से R1 minus R2 हो गया 2A cos theta और R1 R2 बेटा देखो R1 की value क्या थी R1 की value थी R plus A cos theta और R2 की value थी R minus A cos theta दोनों को जब subtract करूँगा तो आएगा 2A cos theta और multiply करूँगा तो आएगा A, A minus B, A plus B का formula लग जाएगा अब देखो यहांसे क्या पता से ला कि R बहुत बड़ा है A cos theta से obvious ही बात है A ही बहुत छोटा है R से तो A cos theta तो और भी ज़्यदे छोटा होगा अई बात समझ तो इसको neglect कर सकते हैं क्या answer क्या बचा देखो यहांसे Q multiply 2A बन गया P A साथ में ही तो K P cos theta by R square तो याद रखेंगे सभी बच्चे कि C B dipole की वज़े से potential का formula होता है K P cos theta upon R square काफी important formula है बहुत ही ज़्यादा important से इसकी value है इसकी द्यान रखेंगे अब द्यान दो यदि माल लो theta 0 है theta 0 का मतलब क्या होगा point axis पे dipole की point कहाँ पे axis पे dipole की तो cos 0 0 1 होता है तो यहांसे answer जाएगा K P by R square axis और यदि theta 90 हुआ तो cos 90 0 when P is on the equatorial line dipole का याद गरो आपो नहीं यहां तो previous chapter का फठाफट से lecture देखो dipole पे कि इसको axis बोलते हैं इसको equatorial line बोलते हैं तो dipole के equatorial line पे theta 90 और potential होता है 0 और ध्यान देने की बात है कई बार question पूछा जाता है कि सब तरह के charge की वज़े से system की वज़े से potential क्या directly proportional 1 by R होता है ना dipole की वज़े से आरा 1 upon R square अब दूसरी बात जिसके questions बनते हैं वो यह है देखो electric potential at the equatorial line is zero but electric field is not zero बहुत ध्यान देने की बात है पिसली class में पिसले chapter के जो part था electric potential आप electric field देख सकते डाइपोल की वज़े से उसमें equatorial पे electric dipole की वज़े से field आता था KQ by R I think आपको याद होगा direction ही होती थी तो जब electric field यहां कहीं भी zero नहीं होता था equatorial line पे potential zero है तो कई बार आपसे assertion region पूस दिया जाता है और अब तो पूछा भी जायेगा ऐसे questions की if potential is equal to zero electric field must be zero और electric field equal to is non-zero then potential must be non-zero तो ऐसे questions आप से पूछे जा सकते है बहुत ही है ज़रूरी तो यह dipole का case याद रखे यह बहुत लफड़े करवाता है ठीक है ऐसे questions का main तोड़े यह dipole तो यह line बहुत ज़दा important है यहां लिखी हुई electric potential बहुत बहुत important है ध्यान रखे इस पर पका questions बन सकता है theoretical question electric potential है क्यों क्या बताना चाहरा हूँ कि E non-zero है तो भी V zero हो सकता है और यदि कहीं ऐसा भी होगा कि V non-zero है तो E zero हो रहा है ऐसा भी हो सकता है total possible है ना तो सारी बात समझ में आई होगी तो इतना समझ आया होगा ब आपको नहीं आया समझ तो पूछना है और ध्यान रखके इसको solve out करना है तो simple है विसे तो answer तो बेटा देखो simple है बहुत kq by r1 minus kq by r2 this is the answer अब r1 r2 को manipulate करना है तो मैंने क्या सिखा है यदि आप geometrically इसको समझ पा रहे हो कि कैसे आए तो ठीक है दरवाज remember कर लो क्योंकि exam इसके नंबर नहीं कटने वाले कि r1 हो जाएगा r2 हो जाएगा r2 हो जाएगा r2 याद कर सकते हैं आप छोटा बड़ा याद रखो कि डाइग्राम ही हो सकता ना आप तो अलग-लग लिवो r1 r2 को अब इस पर बेटा में कोई question नहीं ले रहा बहुत simple से होते है सीधा formula लगा लगाओ answer पाओ it is a kind of जैसा कि मैं बोलता हूं कि यह तो इस तरह की problem है flip problem डाइरेक्ट तो क्या करवा है formula लगाओ answer पाओ ठीक है तो answer बाज आएगा तुरें चलो देखो next concept हमारे पास में important आता है that is the equipotential surface equipotential surface क्या है ध्यान से देखेंगे विसे तो नाम सी समझ में आ रहा equal potential हो जाँ क्या ऐसी surface जहां पर potential कैसा हो equal हो उसे क्या बोला जाएगा equipotential surface देखें कैसे if electric potential on all points on a surface kept in an electric field is the same then such surface is called equipotential surface देख लिया मतलब क्या किसी भी surface के सब points पे चाहिए है यहाँ point लू यहाँ point लू यहाँ लू यहाँ लू यहाँ लू यहाँ लू माल लो इस surface के सब पे यह दि potential same है potential कैसा है same तो कैसी surface होगी equipotential surface ओके दूसरा important point देखो क्या है direction of electric field at equipotential surface is perpendicular तो याद करो equipotential surface पे यह electric field लाइन जब मैंने पढ़ाई थी आपको तब भी मैंने उसकी characteristic में लिखाया था यह point कि equipotential surface पे electric field lines कैसे आती है perpendicular आती है equipotential surface पे electric field lines perpendicular exert होती है perpendicular incident होती है या perpendicularly leave करती है ठीक है तो direction of electric field at equipotential surface is perpendicular the potential difference between any two points on equipotential surface is 0 common sense है पूरी surface का potential से है माल लो यहाँ एक A point है यहाँ एक B point है है तो क्या simple सी बात है वी ए बराबर वी भी है तो वी ए माइनस वी भी जीरो ही तो होगा कितना common sense है यह तो आई समझ और यह भी common sense नहीं समझ में आ रहा तो फिर क्या कर सकता है है फोर पॉइंट चार्ज आईसोलेटेड आईसोलेटेड का मतलब अकेला अलग से रखा हुआ है एक वी potential सर्फेस है इस पेरिकल सर्फेस तो यह ध्यान रखने का है कि किसी भी point चार्ज की विए से एक वी potential सर्फेस स्पेरिकल होती है potential on every part of spirit के क्यूब आर हैंस it can be assume that q is kept at the center of spirit द्यान दो समझो कि कोई q चार्ज रखा है तो उससे हम r बी स्टेंस पे देखेब चाहिए इधर r पे देख लो चाहिए इधर r पे देख लो चाहिए इधर आर पे देख लो चाहिए इधर देख लो चाहिए plane से बाहर आती हुई r देख लो उन सब जगे potential हो होती है और आपको याद तो हो गई जब electric field पढ़ाया था मैंने और वहां पर मैंने इस pairs पढ़ाये थे आपको तो एक बहुत अच्छा concept आपको बताया था और वह concept क्या था कि outside points के लिए इस pair के total charge को मैं उसके center पर मान सकता हूं तो यह वो एक application यहां भी लागू होती है बि चल देखते हैं next हमारा तो यह सारे बहुत ज्यादे important point है सारे points आपको याद होने चाहिए इससे कोई compromise नहीं होना जए सब कुछ याद होना जए जो लिखावा है यहां अच्छा characteristic वैसे तो उपर आ गई है बट एजे characteristic कोई पूछ ले कि equipotential surface की characteristics बताओ तो आपे सारे points लि hence no work is done in moving a charge from point to another मतलब क्या आ रहा है एक भी potential surface पे किसी charge को A point से B point पे लेके जाओंगा तो since potential तो सेम है तो कोई भी work नहीं करना पड़ेगा work zero होगा बहुत important है इवन जही तक तो इसके सवाल पूछ चुकी कि work done निकालो यहां से वहां ले जाने में और पता चलता है कि answer आता है इस question का zero आया समझ की नहीं आया आगया होगा next देखो two point two equipotential surfaces never intersect since at the intersection point we have two values of potential which is not possible again यह भी ध्यान रखे जैसे electric field lines के लिए होता था कि वो intersect नहीं करती है similarly हमारे पास potential के लिए होता है equipotential surface भी intersect नहीं करती है थार देखो this surface of conductor is an equipotential surface तो यह वैसे तो मैंने electric field lines पढ़ाई तब भी बता चुका अब फिर से समझे कि इस conductor जो होता है उसकी surface होती है वो equipotential होती ह है conductor की surface equipotential होती है इसलिए याथ करो कि field lines conductor पर perpendicular आखे गरती है या जाती है conductor से अब आप यह नहीं कहें कि सर एक में क्यों बना दे उसमें एक जांपल के लिए यादी इस पर आ रही है तो फिर आने वाली टाइप से रहती है दूसरी दर हो सकता है जाए इधर मालनों क्यों तो यह depend करता है वैसे तो ठीक है बट फोर दे टाइमिंग क्या अजूम करना आपको कि conductor पर अजूम क्या मतलब है तो रूली हो गया कि conductor एक equipotential surface होता है और उस पे electric potential या electric field lines कैसे आती है perpendicular आती है I hope की concept clear होगा अब कुछ standard procedures है जो ध्यान में रखने के है पहला देखो equipotential surface त एक इसके लिए point charge के लिए similarly यदि uniform field के लिए हमें बनानी है एक uniform field है uniform का मतलब कि direction और value उसकी constant है तो ध्यान दोगे तो एक भी potential surface इस तरह से बनेगी planar कैसे बनेगी plane तो सब पे potential इसके same इस plane पे कहीं भी जो potential same यहां कहीं भी रूखो potential same तो एसस और same distance के होगी इनके बीच की distance क्या होगी same होगी इनके बीच की distance क्या होगी same होगी यह पता होना चाहिए अभी थोड़े देर बाद बेटा हम एक relation देखेंगे E और V का एक बार वो relation देख ले हम तो इस पे थो कुछ complex questions भी हम कर लेंगे actually speaking में इसके exercise solution जब करूँगा तो exercise में इस पे कुछ के एक अच्छे question से equipotential surface ब्रो करने के वहाँ पे हम इसको और detail में देखेंगे अभी के लिए आप इतना ध्यान रखें और समझे इसको ठीक है कि यदि simple lines है parallel lines है तो उनकी equipotential surface जो होगी वो कैसी होगी planar होगी ठीक है next देखो equipotential surface of dipole तो ध्यान से देखें कि dipole के लिए कैसा होगा अच्छा ध्यान दो बिटा यह information लिखा है बट actual में कई बारी पूछा भी गया आपसे board exams में और truly speaking हम normally देखके यह answer नहीं लिख सकते तो आपको यह remember करना है और मैं remember वाली चीजों को simply बोल दूँगा MGL समझे MGL का मतलब MGL का मतलब होता है मुझे घोट लो तो आपको यह concept डाइग्राम जो है वो बार बार यही कह रहा है MGL मतलब मुझे घोटा मुझे घोटा मारना है इसका ठीक है तो देखो यहाँ पे minus charge है यहाँ प्लस charge डाइपोल बन रहा है अब समझने के लिए यह समझ सकते हो क्या कि डाइपोल था यह minus ही plus तो lines जो थी वो plus को छोड़ गया से minus पे जा रही होगी ठीक है तो देखोगे तो एक spherical और spherical बीच का पार देखोगे तो plus minus बीच के पार में potential same सही होगा तो इस वज़ा से यहाँ पे दो lines है नहीं देखो यहाँ देखोगे तो potential बीचा simply कैसे बनता है ध्यान दोगे तो actual में electric field lines के help से बनता है यहाँ से field lines गई होगी गई होगी गई होगी और इस पे जाके ऐसे गई होगी तो इन field lines को जो भी field lines बने उनके perpendicular points पे एक surface बना दी हमने तो एक वी potential surface है तो truly speaking practically draw करना इसको feasible नहीं होता है हम direct देखके नहीं बता सकते तो ध्यान में रखना पड़ेगा अच्छा दो same तरह के charge हो positive or equal तो इस तरह के potential surface बनती है तो यह सारी बाते हमें ध्यान में रखने है बेटा actual में क्या है कि इन पे electric field lines perpendicular होती है या field lines पहले बनाओ तो उसके perpendicular points को मिलाते बनाओ तो दोनों बाते होती है तो दोनों का exact representation हो then we can draw but since board में पूछा गया है और पूछा जा भी सकता है इसलिए हम इसको क्या कर लेंगे याद कर लेंगे इसको remember रखेंगे आया कि नहीं आया समझ कि equal potential surface या lines की value अगरे को हम क्या कर लेंगे remember रख लेंगे याद कर लेंगे concept clear है कि surface इसके लिए simple होगी simple surface होती है uniform के लिए इसके लिए spherical और यह दोनों case होगी याद रख लेंगे हम जो की simple next देखो अब आता है हमारे पास में relation between electric field and potential मतलब क्या हुआ कि electric field और potential की बीच में क्या relation है ये हमें निकालना है तो देखो in electric field e for small displacement dl we have dv equal to minus e dot dl बेटा याद करो कि हमने ये formula derive गया था ev equal to e dot dl minus का infinity से r बट मैं तो था total निकालना हूँ बट जब मैं लिखू किसी small region में change छोटा change लिखू तो क्या मैं लिख सकता हूँ minus e dot dl अब मालो वह integration की step निकालना तो दोनों साइड integrate कर दो भाई समझे तो dv can be written as minus e dot dl and that is equal to e dl cos theta आया समझ formula को expand कर गी है हमने dot product के देखो तो यहां से क्या लिख सकता हूँ बेटा dv by dl equal to e cos theta now minus dv by dl represents decrement in potential with distance तो d minus dv by dl किसको बताता है देखो dl बताता है length को dv बताता है change in potential को और minus e dot कर दिया तो decrement को दिखाने के इसाब से हो गया तो यह क्या represent करता है कि decrease कितना हो रहा है potential में sorry distance के साथ में distance बढ़ाने पर कितना decrease होगा ठीक है आगे देखो potential gradient देखे किस तरह करेंगे when theta equal to 0 then loss loss का मतलब decrement in electric potential is maximum simple सी बात है बटा कि कोई हमें पुछे कि decrement की maximum value क्या है तो हम क्या बोलेंगे भाई cos theta 0 हो जाएगा मतलब यह cos theta maximum होगा यह value जब maximum होगी तब ही minus dv by dl maximum आएगा तो यह maximum होता है 0 degree ठीक है तो क्या बोल रहा है जब theta की value 0 degree होगी तो loss in electric potential maximum होगा इट मिन्स dv by dl maximum is for theta बराबर 0 we can assume this to be a vector quantity ठीक है हम इसको क्या मानना जाता है पटाए mathematical phenomena है मैंने कोशिश किया explain करने की truly speaking तो आपको mathematical representation याद रखना है तो यह जो क्या हो रही है यह quantity length पे से depend कर रही है ठीक है length के साथ change हो रही है तो इसको हम एजे vector quantity की तरह treat करते हैं और since it also depends on electric field this is called potential gradient and this is represented by grade V आई बात समझ कि हम क्या करते हैं dv by dl maximum होता है यह theta बराबर 0 के लिए तो इसको हम grade V represent करते हैं और dv by dl को हम grade V लिखते हैं grade is notated by gradient ठीक है तो function होता है यह grade gradient यह जो function की तरह work करता है क्या होता है तीरे दीरे समझ आएगा बट यह ध्यान रखो कि इसको ऐसे represent किया जाता है hence since dv by dl को हम लिख रहे है grade V so I can write e equal to minus grade V तो यह काफी important है कि electric field को मैं लिख सकता हूँ minus time gradient of V ठीक है और minus time gradient V क्या होता है gradient V is nothing but truly speaking this is dv by dl ऐसा समझों ऐसा कुछ है यह ठीक है तो e को लिख सकते हैं हम यह आगे बड़े देखो अब ध्यान दो कि यह भी हमारे पास क्या होता है कि electric field to think directional होता है तो हम लिखते हैं e x को लिखते हैं minus del v by del x e y को लिखते हैं minus del v by del y और e z को लिखते हैं minus del v by del z यहां ध्यान दी del v by del x किसे बताता है del v by del x is partial differentiation partial differentiation of v with respect to x ठीक है similarly del v by del y क्या हो जाएगा partial differentiation of y with respect to v with respect to y तो उतमें लिख देता हूँ यहाँ del v by del y जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा same चलेगा v with respect to y similarly z के लिए आ जाएगा तो देखो del v by del x is the differential of v with respect to x e हो जाएगा e x i k e y j k plus e z k k and that is equal to minus of del y by del x i k del y by del z j k del y by del z k k and this जो operator है यह ध्यान दो बटा यह जो operator है इसको del बोला जाता है ना इसको हम del operator से दिखाते हैं और यह हमारे पास में आ जाएगा ठीक है इस पूरे operator को हम del से दिखाते हैं और इस पे v apply करने का मतलब है कि v का differentiation कर रहे हैं आया समझ अब यह होता है कि है देरे देरे समझ में आयाएगा ठीक है del operator बोलते है इसे question करेंगे हैं तो बहुत अच्छे है समझ में आयाएगा इसका मतलब होता है partial differentiation of v with respect to x तो जब भी यह करना हो हम x के अलावा सब कुछ constant माल लेते हैं जब भी यह करना हो y के अलावा सब कुछ constant है जब भी z वाला करना हो z के अलावा सब कुछ constant है मैं एक example करके दिखाऊंगा आपको कैसे करते है तब समझ आयाएगा और देखो if the potential is a function of the radius of spherical symmetry then ER can be written as minus dv by dr तो ध्यान दो E को simply कैसे लिख सकता हूँ minus dv by dx minus तो x variable हो गया r variable हो गया like that बाकिन यह दी simple x, y, z का function दिया है तो E इस तरह से निकाला जाता है electric field हम इस तरह से find करेंगी ठीक है और otherwise हमारे पास कोई भी तरीका ही नहीं होगा electric field find करने का I think कि सबको समझ आगए योगी बात कोई doubt नहीं रहना चाहिए यहाँ तक इस portion तक कोई भी doubt हो तो बताओ मुझे अब हम क्या करेंगे? questions try करेंगे मैं आपको questions बता रहा हूँ कि कैसे होंगे? काफी important है यह portion देखे सबी बच्चे हमें V दिया गया है और find करने को बोला गया electric field और point कुन सा है? 1,1,1 तो सबसे पहले तो है हम EX निकाल ले, EY निकाल ले और EZ निकाल ले तो पेटा EX जो होगता है वो होता है minus del V by del X ठीक है तो minus को तो बाहर रख लो अंदर differentiate कर लो इसको अब क्या सिखाया था? कि जब भी यह लिखा जाता है इसका मतलब होता है V का X के respect में partial differentiation और partial differentiation का मतलब होता बढ़ा X के लवा सब कुछ constant है और constant का differentiation क्या होता है? 0 तो यहाँ देखो यहाँ X दिख रहा है तो इसका तो differentiation होगा यह constant नहीं है तो X का differentiation X के respect में क्या हो जाएगा? 1 तो answer है 6 आगे बढ़ो यहाँ पे भी X साथ में है तो Y को constant है constant constant का constant रहेगा minus Y आगे बढ़ो यहाँ YZ YZ दोनो constant है तो constant का differentiation क्या होता है? 0 दिखान दो कैसे कर रहा हो मैं समझे यहाँ देखो X तो आगया तो यह सारा constant है X का differentiation 1 constant वैसा का वैसा आजाएगा minus YZ ठीक है? तो यह आगया हमारे पास में similarly EY बताओ क्या आएगा? EY आजाएगा minus of del V by del Y अब आप सभी बच्चे पहले इसको करे क्या आएगा? फिर मेच करेंगे answer से पोज़ करके करो निकालो इसे इसी तरह अपके बार क्या करेंगे? Y के अलावा सबको constant ले लेंगे तो यहाँ चला तो X X constant 6 भी constant 0 यहाँ चला Y बट Y तो है यहाँ तो Y का तो differentiation होगा X constant ऐसा कैसा है और Y का differentiation 1 minus X द्यान से देखू यहाँ जाँगा तो Y दिख रहा है तो minus Z और यहाँ भी Y दिख रहा है तो answer आजाएगा XZ minus XZ similarly EZ निकाल दे फटाफर से बच्चो तो EZ भी हो जाएगा minus del V by del Z sorry तो that is equal to minus of यहाँ आप Z नहीं है सब कुछ constant 0 यहाँ भी Z नहीं है सब कुछ constant 0 आजाएगा minus का 0 यहाँ देखो Z है तो minus का Y यहाँ पे भी Z है तो minus का XY अब सारी values रख दो 1,1 पर पूछा है तो value रख देंगे यहाँ पे तो value रख दूँगा तो आजाएगा मेरे पास में यह आजाएगी value solve होके 1, minus 1 तो 2 गया तो minus का 4 आजाएगा ठीक है यह आजाएगा ध्यान देंगे तो minus 1, minus 1, minus 1 तो minus का 3 आएगा बाहर से एक minus आएगा तो plus का 3 हो जाएगा and this minus 1, minus 1, minus का 2 तो plus का 2 हो जाएगा ठीक है तो यह आया हमारे पास में इसको solve करके तो बतो e क्या हो जाएगा e हो जाता है minus delvy by del x i k, e x i k, e y j k, e z k to minus 4 i k plus 3 j k, plus 2 k k तो यह हमारा answer हो गया तो देखो कितना सही answer है क्या किया कुछ नहीं बेटा ध्यान देंगे तो हमें partial differentiation करना है क्या करना है partial differentiation करना है partially differentiate करना है और उससे हमारे answers आ जाएगे next देखो for some electric field electric potential is given by v equal to 343 by r volt determine the electric field at a position given तो देखो अब के बार बेटा हमें x, y की form में नहीं दिया गया यह spherical symmetrical type से दिया गया है हमें पूछागे electric field निकालना तो ध्यान सबसे पहले समझेंगे कि e जो होता है हम कौन सा formula का मिलेंगे यह वाला कि e जो होगा वो होगा minus dv by dr तो e का पहले तो magnitude निकाल लेते है that will be minus dv by dr तो इसका differentiation करो क्या आएगा इसका differentiation आएगा ध्यान से देखोगे तो आ जाएगा 343 divided by r square यह आगया magnitude मेरे पास ठीक है ध्यान भी इसका differentiation किया तो यही आएगा r minus 1 जाएगा minus 1 बाहर आएगा minus minus प्लस हो जाएगा तो यह आगया तो e का magnitude तो इतना हो गया बढ़ हमें तो चाहिए direction और position दी हुई है हमें तो कैसे करेंगे मुझे e की vector चाहिए तो vector e can be written as ध्यान से देखो magnitude of e multiply by r k तो फटाफर देखेंगे क्या हो जाएगा तो magnitude of here 343 by r square और r k हो जाएगा vector r divided by mode r ठीक है तो देखो क्या बन गया e vector e vector फटाफर बन गया 343 divided by r का cube multiply by r vector अब चाह r vector e हो गया इसका magnitude निकालो तो magnitude r को ऐसे भी लिख सकता हूँ या ऐसे लिख सकता हूँ that is equal to this इसका magnitude आजाएगा 9 plus 4 9 plus 4 plus 36 तो इसका square root तो ध्यान दो 40, 49, 7 7 आ गया ही ठीक है तो 7 आ गया तो देखो फटाफट values रख दो 343 by 7 का cube तो 7 multiply by 7 multiply by 7 and multiply by r that is 3i k plus 2 j k minus 6 k k ध्यान दो गया तो यहाँ पे समझ में आएगा actual में 7 का cube भी 343 होता है ठीक है तो 7 का cube 343 होता है आप चाहे करके देख लीजी इसको 7 से divide कर दीजिए 28, 6, 7, 9 जा और साफ दिख रहा होगा 49 से 49 गया तो answer आगी हमारा यह आई होग clear हुआ होगा कैसे किया मैंने tough नहीं है एक बार दुबारा try करेंगे तो अच्छे से समझा जाएगा हमें ओके तो एक और मैं आपसे concept discuss करना चाहता हूँ थोड़ा advance लेवल का है यह advance ऐसे questions पूछ सकता है आपसे कैसे देखो माल लो एक infinite plate ठीक है infinite sheet या plate है जिस पे chart density है sigma कुलंब पर मिटर square ठीक है तो आपको पता होगा विटा कि इस से इसके पास के points पे electric field जो होता है electric field की value होती है sigma upon 2 epsilon note किया था तो sigma by 2 epsilon note होती है इसके आज़ पास points पे electric field intensity ठीक है अब मानो कोई हमसे पूछे क्या कि कोई हमसे पूछे कि यहाँ किसी point को माल लीजे यहाँ से कोई A distance पे है एक point और एक point B distance पे है इन दोनों के बीच में potential difference बताओ तो क्या पूछ ले हमसे कि VA minus VB बताओ हमे ठीक है यह A point माल लो यह B point माल लो तो कैसे करोगे आप ठीक है काफी अच्छा है कैसे करेंगे सोचो सोचो तो देखो बेटा कैसे करेंगे electric field constant मानते इसके लिए हमारे पास यह formula काम मिलेंगे ध्यान से देखेंगे तो DV जो हो जाएगा वो हो जाएगा minus E dot BX ठीक है integration करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा बिल्कुल करना पड़ेगा तो E की value रगदो minus of sigma by 2 epsilon 0 और BX का integration कहां से कहां तो होगा पहले B distance है तो B distance से लेके A distance ठीक है आया समझ में तो ये आजाएगा delta V that is VA minus VB I hope आपको समझ आया होगा तो ये formula आप याद रख सकते है competitive exams के लिए के एक infinite sheet से VA minus VB निकल तो क्या आता है sigma by 2 epsilon 0 V minus A there B is more देने तो ये ध्यान रख सकते है capacitance वगरे में भी कई बार काम में आ सकता है ये निकालने के तो ध्यान रखना है इस तरहें आप हमें कोई भी question करना हो कोई भी काम करना हो तो ओके I hope electric potential relation और ये सारे questions आपको clear हो गए होंगे बाकि next class में हम इस pairs के लिए electric potential देखेंगे और हमारी कहानी को आगे बढ़ाएंगे तो सारा portion बहुत अच्छे से cover किया गया है आपको कोई भी doubt आप comment section में पूछे मैं जरूर reply करूँगा और अपने friends से साथ share करे वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो like जरूर करे Thank you